दोस्तों, भारत और pakistan दोनों दक्षिण एशिया महाद्वीप में आने वाले देश हैं और दोनों ही देश परमाणु हथियारों से लैस हैं। जहां भारत एक शांतिप्रिय देश है तो pakistan की सरकार और लोगों को वहां की ताकतवर आर्मी कंट्रोल करके रखती है। भारत में जहां लोकतंत्र है तो pakistan में लोकतंत्र केवल आर्मी की कृपा से ही चल पाता है। आए दिन दोनों देश में हर पल कश्मीर और सीमा के ऊपर विवाद रहता है, जहां हर पल कई सैनिकों ने अपनी जान भी गंवाई है। हर समय हालात ऐसे रहते हैं कि मानो कब जंग चालू हो जाए और परमाणु हमला कर दिया जाए। हालांकि हम जितना परमाणु बम को समझते हैं उस हिसाब से ये सबसे घातक बम है, जो कि एक ही पल में लाखों करोड़ों लोगों की जान ले सकता है। ये इतने घातक बम होते हैं कि कोई भी इन्हें किसी खिलौने की तरह जब मन करे तब नहीं छोड़ सकता। pakistan जैसे गैर जिम्मेदार देश के पास अगर परमाणु बम हो तो वो देश पूरे विश्व के लिए खतरा बन जाता है। भय स्वाभाविक है क्योंकि परमाणु बम किसी भी परंपरागत अस्त्र के मुकाबले अत्यधिक प्राणघातक होता है। भारत एक शांतिप्रिय देश है तो वह पहले कभी हमला नहीं करेगा, पर pakistan का हम कभी भरोसा नहीं कर सकते हैं। ऐसे में वह कुछ भी कर सकता है। तो आइए अब सवाल के ऊपर चलते हैं कि क्या pakistan सच में कोई परमाणु बम का हमला कर सकता है? क्या ऐसी कोई संधि है या ऐसी कोई संधि बनी है जो इस स्थिति को रोकती हो? अब पहली बात तो यह है कि pakistan कभी इतना बड़ा जोखिम नहीं लेता है कि एक वायुयान को परमाणु बम से लैस कर भारत की ओर भेज दे। ऐसा कदम pakistan के लिए प्राणघातक सिद्ध होता है। 1988 में भारत pakistan के बीच एक नॉन न्यूक्लियर एग्रेशन एग्रीमेंट नामक संधि हुई है, जिसकी मुख्य बिंदु इस प्रकार है। कोई भी देश एक दूसरे पर अज्ञात रूप से चौंकाने वाला हमला नहीं करेगा और न ही किसी अन्य देश को परमाणु अस्त्रों की सहायता प्रदान करेगा। इस संधि में कोई भी देश एक दूसरे के परमाणु कॉम्प्लेक्स, इमारतों और संयंत्रों पर हमला नहीं करेगा। इसी संधि के तहत भारत और pakistan हर साल एक दूसरे को उनके परमाणु कॉम्प्लेक्स की जानकारी साझा करते हैं। पिछले वर्ष यह जानकारी दिल्ली इस्लामाबाद में एक साथ, एक साथ साझा की गई थी। तो pakistan इस संधि को तोड़ नहीं सकता है। अगर तोड़े तो परिणाम तो भुगतना ही है। टीवी पर कितना भी जोर शोर से सुनाई दे कि जितनी भी जी में आए तलवार खड़खड़ाए, पर दोनों पक्ष परमाणु हमले के मामले में बहुत गंभीर हो सकते हैं।
इनके बटन सीधे देश के सर्वोच्च नेताओं के हाथ में होते हैं, इसलिए ज़रूरी है कि अपना प्रधानमंत्री जिम्मेदारी से चुनिए, क्योंकि आप न सिर्फ देश का प्रधानमंत्री चुन रहे होते हैं बल्कि एक व्यक्ति के हाथ में न्यूक्लियर बटन भी दे रहे होते हैं। तो दोस्तों ये थी छोटी सी वीडियो। आई होप आप वीडियो को ज़रूर एंजॉय किए होंगे। वीडियो अगर पसंद आई तो दोस्तों प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक छोटी सी वीडियो में फिर किसी अन्य बेहतर टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।